Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान के first round की रिपोर्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसमें WDP की 15 सीट्स होती हैं mbbs की, तो इसमें WDP का भी allotment हो चुका था, उसकी भी ज्वाइनिंग हो चुकी थी, लेकिन उसमें कुछ अनियमितताओं के कारण इसमें कोर्ट में स्टे लग गया था WDP के allotment पर। तो इसमें जो WDP के allotment में कुछ अनियमितताएं पाई गई थी, उसमें हाई कोर्ट ने ये कहा है कि ये एक बार इनका फ्रेश डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किया जाए और इनकी दोबारा से लिस्ट जारी की जाए allotment की। WDP यानी कि जो डिफेंस के पर्सन होते हैं, उनके बच्चे होते हैं, तो उनके लिए दोबारा से अभी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और उनकी दोबारा से लिस्ट जारी की जाएगी allotment की। मैं आपको यहां बता दूं कि जो बाकी कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने ज्वाइन कर लिया है WDP के अलावा जो बाकी कैंडिडेट्स हैं उनका किसी प्रकार का कोई इस पर इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। ये ओनली WDP candidate के लिए है और उनको अभी फोर्टीन्थ फरवरी को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जयपुर जाना होगा। उनका जो प्रीवियस allotment था, WDP की जो सीटें थी उनका allotment हुआ था, वो कैंसिल हो चुका है। अभी उनके लिए फ्रेश allotment होगा। जब फ्रेश allotment होगा तो उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जयपुर जाना होगा और ये फोर्टीन्थ फरवरी को ही जयपुर जाना है। इसमें सुबह साढ़े दस बजे वहां प्रेजेंट होना है। जो WDP के कैंडिडेट्स हैं उसकी लिस्ट यहाँ वेबसाइट पर अवेलेबल है। इसमें टोटल 55 कैंडिडेट्स हैं जिनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना है WDP के allotment के लिए। तो अगर आप भी इसी कैटेगरी में आते हैं तो फोर्टीन्थ फरवरी को सुबह साढ़े दस बजे जयपुर जो टीबी हॉस्पिटल के पीछे पानीपेच है वहां पर आपको पहुंचना होगा। तो जिन्होंने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ऑलरेडी इस लिस्ट में जिनका नाम है उनको वहां जाना है। तो ये एक जानकारी थी Rajasthan State की counseling के बारे में। बाकी किसी भी कैंडिडेट का कोई इसमें दोबारा से allotment नहीं होगा, ओनली WDP का allotment cancel हुआ है, बाकी एज it is है। तो ये जानकारी थी इसके बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के बारे में, तब तक के लिए जय हिंद।